भाई स्वागत है आपका The Cricket Show में और शो की शुरुआत करेंगे ब्रेकिंग न्यूज से। सनराइजर्स हैदराबाद ने मुंबई इंडियंस को 31 रनों से हरा दिया है। सनराइजर्स हैदराबाद जिन्होंने IPL के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर बनाया, उन्होंने मुंबई इंडियंस को लगातार दूसरी हार चखा दी है।
भाई गलत तरीके से हराया, मतलब ये एक होता है थोड़ा थोड़ा हराना, एक होता है बुरी तरीके से हराना। हैदराबाद ने 278 रन का लक्ष्य दिया था भाई, और मुंबई कोशिश पूरी करी, 250 रन के आसपास पहुंची, 246 रन मारे, लेकिन भाई पैट कमिंस, उनादकत, ये जो बॉलिंग अटैक था बिल्कुल अच्छा नहीं था हैदराबाद का, बट फिर भी जो है वो मैच हैदराबाद को जिता कर ले गए यार।
देखिए IPL में कोशिश के कोई मार्क्स नहीं है, सिर्फ मैच जीतने के मार्क्स हैं और यहां पर मैच जीतकर सनराइजर्स हैदराबाद ने IPL में दो पॉइंट्स हासिल कर लिए हैं। लेकिन उसी के साथ मुंबई इंडियंस Hardik Pandya की कप्तानी में, Hardik Pandya जिन्होंने रोहित शर्मा को कप्तानी से हटाकर आए थे मुंबई इंडियंस की कप्तानी करने, दो मैच में दो जबरदस्त हार हो चुकी है मुंबई इंडियंस की। और IPL में आज का ये जो मैच है ये सालों तक याद रखा जाएगा, क्योंकि 11 साल पुराना IPL में सबसे ज्यादा रन बनाने का रिकॉर्ड आज सनराइजर्स हैदराबाद ने तोड़ दिया, जब सनराइजर्स हैदराबाद ने रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर, जिन्होंने 2013 में दो रन बनाए थे, आज उन्होंने वो स्कोर को तोड़ दिया।
ओहो हो हो
IPL इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर बनाया आज सनराइजर्स हैदराबाद ने। लेकिन बड़ी बात यह है कि जहां वो पुराना वाला जो बड़ा स्कोर था आरसीबी का, वहां पर रिकॉर्ड तोड़ पारी खेली थी क्रिस गेल ने 175 रन की।
जी। सौ पचहत्तर रनों की भाई साहब।
यहां पर, यहां पर बहुत सारे बैट्समैन सनराइजर्स हैदराबाद के जबरदस्त जो बैट्समैन है, बहुत सारे बैट्समैन ने लगातार 50 मारी। हम आपको वो स्कोर दिखा रहे हैं रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु का। रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर जिन्होंने 2013 में दो रन बनाए थे पांच विकेट खोकर, आज IPL के इतिहास का वो रिकॉर्ड तोड़ दिया है आज सनराइजर्स हैदराबाद ने। सनराइजर्स हैदराबाद जिन्होंने 277 रन बनाए 20 ओवर में सिर्फ तीन विकेट खोकर।
भाई जब ये रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर 2013 में आई थी, क्रिस गेल ने 175 रन की नाबाद पारी खेली थी, दिलशान ने भी 33 रनों की, मतलब सबने छोटा छोटा योगदान दिया था। विराट कोहली 11, एबी डिविलियर्स 31, सौरभ तिवारी थे उस समय पे, जिन्हें भाई छोटा एम एस धोनी कहते थे लोग, वो भी थे, दो रन उन्होंने मात्र बनाए थे।
लेकिन आज आरसीबी की बात नहीं करेंगे, आरसीबी की बात नहीं, बात होगी सनराइजर्स हैदराबाद की, जिन्होंने IPL के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर बनाया।
वाह भाई वाह।
सनराइजर्स हैदराबाद ने आज जब पहले बैटिंग करी, शुरुआत करी मयंक अग्रवाल ने, फीकी शुरुआत, ठंडी शुरुआत, तेरह बॉल में ग्यारह रन बनाए, लेकिन उसके बाद ट्रेविस हेड और अभिषेक शर्मा की तूफानी 50। ट्रेविस हेड जो कि इस आईपीएल में अपना पहला मैच खेल रहे थे, सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से डेब्यू कर रहे थे, उन्होंने 24 बॉलों में बासठ रन बनाए, 9 चौके, 3 छक्के। लेकिन इसके बाद अभिषेक शर्मा आए जिन्होंने इस 50 को भी फीका कर दिया, 23 बॉलों में तिरसठ रन बनाए, 3 चौके, सात छक्कों के साथ। एडन मार्करम ने 28 बॉलों में 42 रन बनाए, दो चौके, एक छक्का। लेकिन पारी जो बड़ी पारी खेली वो खेली हेनरिक क्लासन ने, जो कि ऑरेंज कैप विनर भी बन गए हैं, जिन्होंने 34 बॉलों में 80 रन बनाए, चार चौके, सात छक्के।
भाई क्या कर रहे थे यार, जब जो ये पहली पार्टनरशिप जो थी वो थी अभिषेक शर्मा और ट्रेविस हेड। मयंक अग्रवाल जल्दी आउट हो गए थे, लेकिन ये 30 और 32 रन बनाकर ये जो 23 बॉलों में अड़सठ रन की ये जो कमाल पार्टनरशिप थी, इसने जो हैदराबाद की एक नींव रख दी थी कि भाई 200 प्लस रन तो जा ही जा रहे हैं। उसके बाद हेनरिक क्लासेन, एडन मार्करम आए, इन्होंने एक ने 80 मारे, एक ने 25 मारे, 116 रन की पार्टनरशिप मात्र 55 बॉल पे भाई 12 से ऊपर का रन रेट रखा और इन्होंने निश्चित किया भाई ये जो स्कोर है वो भाई 277 आज सारे रिकॉर्ड जो है वो तोड़ देंगे भाई हमने। मतलब ये बड़े मियां छोटे मियां वाली पारी हो गई अभिषेक शर्मा और ट्रेविस हेड की।
बिल्कुल।
मतलब उन्होंने कहा 24 बॉलों में मारूंगा मैं तिरसठ, उन्होंने कहा नहीं मैं 23 में मारूंगा चौसठ।
लेकिन इनकी पारी के अलावा अब हम दिखा देते हैं कि किस तरीके से मुंबई इंडियंस ने भी पलटवार करने की कोशिश करी थी और ऐसा लग रहा था कि मुंबई इंडियंस भी शायद इस मैच में एक बड़ा स्कोर खड़ा करेगी और शायद हो सकता है मैच जीत भी जाए। शुरुआत करी रोहित शर्मा, हिटमैन रोहित शर्मा, 12 बॉलों में 26 रन, एक चौका, तीन छक्के, 216.66 का स्ट्राइक रेट। और इनके साथ आए थे ईशान किशन, तेरह बॉलों में चौंतीस रन बनाए। यहां पर इन्होंने दो चौके, चार छक्के, 261.53 के स्ट्राइक रेट से, और दोनों ने मिलकर सिर्फ तीन ओवर दो बॉलों में प्रशांत छप्पन रन बना दिए थे।
भाई साहब।
लेकिन उसके बाद नमन धीर जो कि सूर्य कुमार यादव की जगह खेल रहे हैं,
भाई क्या खेल रहे हैं ये बंदे भी भाई, 14 बॉलों में 30 रन, दो मैच खेले हैं, दोनों में इन्होंने इंप्रेस किया है। 214 का आज भी स्ट्राइक रेट रहा, दो चौके दो छक्के की इनकी शानदार पारी रही। और उसके साथ साथ तिलक वर्मा, भाई ये बंदा अलग पुष्पा मोड ऑन था इनका, कह रहा है भाई मैं झुकेगा नहीं इनके सामने। चौसठ रन मारे चौंतीस गेंदों पे, 188 का स्ट्राइक रेट, छह छक्के दो चौके। और जब तक तिलक वर्मा क्रीज के ऊपर थे भाई ये लग रहा था कि यार ये मैच ना मुंबई अभी तक हारी नहीं है, सिर्फ मात्र 8-10 रन का फर्क रह रहा था। फिर आए
लेकिन Hardik Pandya, Hardik Pandya के बारे में मुझे लगता है कि एक अलग एपिसोड बनता है <laughs> The Cricket Show का, क्योंकि ना सिर्फ Hardik Pandya जिस टाइम पर आए थे तेज रनों की दरकार थी, वहां पर ये 20 बॉलों में 24 रन बनाकर गए हैं और कहीं ना कहीं ये पूरा मैच Hardik Pandya की खराब घटिया कप्तानी के लिए भी याद किया जाएगा, क्योंकि बहुत सारे मौके आए जब Hardik Pandya ने जिनको अपने दोनों हाथों से गंवाए हैं।
हाँ हाँ जी भाई।
और वहां पर Hardik Pandya को लेकर एक और बात कहनी है प्रशांत मेरे को कि Hardik Pandya की बहुत ज्यादा ट्रोलिंग हो रही है सोशल मीडिया पर।
हम्म।
जब से उन्होंने गुजरात टाइटंस की कप्तानी छोड़कर वो मुंबई इंडियंस वापस आए और मुंबई इंडियंस आते के साथ ही उन्होंने रोहित शर्मा की कप्तानी छीन कर अपनी तरफ उनको कप्तानी मिल गई उनको, और वहां से फैंस ने उनके अगेंस्ट ना सिर्फ हूटिंग करनी शुरू कर दी बल्कि सोशल मीडिया पर बहुत ज्यादा ट्रोलिंग भी हो रही है।
भाई।
लेकिन Hardik Pandya की ये सोशल मीडिया पर ट्रोलिंग क्या उनके मैदान पर जो वो डिसीजन ले रहे हैं उसमें भी इंपैक्ट डाल रहे हैं, क्योंकि आज Hardik Pandya की बेहद बेहद खराब कप्तानी देखने को मिली।
बहुत।
ऐसी घटिया कप्तानी जिस पर काफी सारे एक्सपर्ट्स ने सवाल भी उठाए और हम भी सवाल उठाएंगे। अगर आप भी सवाल उठाना चाहते हो तो वो सवाल आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज दीजिए। The Cricket Show अभी जारी है, यहां पर हम आपके एक्सपर्ट ओपिनियंस को लेंगे। लेकिन Hardik Pandya की बात करेंगे। Hardik Pandya ने आज कप्तानी में जिस टाइम पर सनराइजर्स हैदराबाद के बैट्समैन कूट रहे थे, बिल्कुल पिटाई कर रहे थे मुंबई इंडियंस की बॉलिंग को, और ऐसी ऐसी पिटाई ट्रेविस हेड ने 18 बॉल में 50 रन बनाए तो अभिषेक शर्मा ने 16 बॉल में 50 रन बना डाले।
हम्म। भाई बताओ यार।
इतनी जबरदस्त जब पिटाई हो रही थी तब मुंबई इंडियंस के सबसे चमत्कारी बॉलर, सबसे करामाती बॉलर जसप्रीत बुमराह का बेहद ही खराब इस्तेमाल किया Hardik Pandya ने। Hardik Pandya ने बुमराह को सबसे पहले तीसरे ओवर में लेकर आए, जहां उन्होंने सिर्फ 5 रन दिए।
हम्म।
उसके बाद 10 ओवर तक जसप्रीत बुमराह को बॉलिंग अटैक में लगाया नहीं।
नो बुमराह।
एक टाइम पर 10 ओवर 11 ओवर में 150 रन, 160 रन बन गए सनराइजर्स हैदराबाद के। लेकिन इतने क्लूलेस थे Hardik Pandya अपनी कप्तानी में, पता नहीं जो सोच कर आए थे, अपने जो डगआउट से जो नोट्स लिखकर लेकर आए थे शायद वो ही पढ़ते रह गए और सनराइजर्स हैदराबाद बिल्कुल आउट ऑफ सिलेबस आ गया। अभिषेक शर्मा ने जिस तरीके से इनके ऊपर प्रहार किया, जसप्रीत बुमराह की हम आप देखिए जिस जिस मैच में 277 रन मारे हो एक टीम ने, वहां पर जसप्रीत बुमराह का शानदार बॉलिंग रिकॉर्ड आपके सामने है।
भाई भाई 36 रन, सिर्फ और सिर्फ 36 रन जो है वो यहां पर जसप्रीत बुमराह ने दिया। और भाई मुझे तो लग रहा है Hardik Pandya ना बेस्ट फिनिशर है, ये मुंबई को फिनिश कर देगा भाई ये बंदा जिस हिसाब से ये कैप्टनसी कर रहा है। और भाई मुझे तो लग रहा है अब Hardik Pandya के पास ना बचने का सिर्फ एक तरीका है, जो उनको बेस्ट तरीका आता है, इंजर्ड हो जाओ।
हाँ क्या? हाँ। <laughs>
<laughs> आप इंजर्ड हो जाओ भाई, आपको इतनी गंदी ट्रोलिंग हो रही है ना यार Hardik Pandya भाई। और उसके बाद आते अब Hardik Pandya के पास अपने आप को प्रूव करने का ही मौका था, और आप भी अपने आप अपने जो एक्सपर्ट कमेंट है ना जो Hardik Pandya की तरफ से आपके अंदर से निकल के आ रहा है वो आप लीजिए। पहला क्या बोलती पब्लिक का क्वेश्चन हमारे पास आ गया भाई, ये तो होना ही था।
बिल्कुल। और उरेश शाह ने कहा है कि ये तो होना ही था जब आप 278 की चेज में 20 बॉल में 24 रन बनाओगे और खुद को बड़ा कैप्टन मानोगे।
हम्म।
देखिए, जो हम बात कर रहे थे Hardik Pandya की जो कप्तानी है, Hardik Pandya की जो कप्तानी है उसके ऊपर सवाल उठने शुरू हो गए हैं। उरेश शाह का कमेंट आया है हमारे पास और बिल्कुल सही बोल रहे हैं प्रशांत, क्योंकि जिस टाइम पर जरूरत थी सारे, और ऐसा माना जा रहा था कि मुंबई के पास बहुत जबरदस्त पावर हिटर्स हैं, पूरे का पूरा जो इनका लाइनअप है वो पावर हिटर्स का है।
बिल्कुल। हम्म। सब मारने वाले हैं।
रोमारियो शेफर्ड बैठे रह गए यार।
हाँ यार।
रोमारियो शेफर्ड जो कि एक तरीके इनको इंपैक्ट प्लेयर के रूप में लेकर आया, बिल्कुल लास्ट में कॉल लिया मुंबई इंडियंस ने इंपैक्ट प्लेयर के रूप में लेकर आने के लिए। वहां पर जब तक वो आए तब तक मैच ऑलरेडी खत्म हो चुका था, एक ओवर में 36 रन से ज्यादा बनाने थे।
और बिल्कुल, और Hardik Pandya ने आके इतनी बढ़िया शुरुआत करी थी। पहले दूसरी बॉल पे छक्का मारा, तीसरी बॉल पे छक्का मारा, उसके बाद कनेक्ट होनी बंद हो गई, और जब कनेक्ट होनी बंद हो गई तो वो सिंगल लिए जा रहे हैं। भाई आप छक्के की ट्राई तो करो ना तभी।
नहीं, और पर प्रशांत एक कमी है Hardik Pandya की बैटिंग में, और ये मैं बात बहुत टाइम से The Cricket Show पर जब हम वर्ल्ड कप में भी हम जब यहां पर बैठे हुए थे हम बहुत बात कर रहे थे इस बारे में।
हम्म।
Hardik Pandya की फिनिशिंग एबिलिटीज बहुत टाइम से खत्म हो चुकी हैं। Hardik Pandya रन अच्छे बनाते हैं, जो प्लेयर हैं वो फैंटास्टिक प्लेयर हैं, टीम इंडिया को उनकी बहुत जरूरत है, लेकिन मुझे याद नहीं आ रहा लास्ट मैच जो Hardik Pandya ने फिनिश किया हो, फिनिश करके वो मैच जिताया हो।
हम्म।
अगर आप हारा हुआ मैच को क्लोज ले गए हो, उसको फिनिश करना नहीं कहता।
हम्म।
यहां पर अगर आप 20 बॉलों में 24 रन बना रहे हैं, जब 277 का टारगेट आपको चेज करना है, 277 आपको बनाने हैं, तो 20 बॉलों में 24 रन Hardik Pandya ने जिस तरीके से यहां पर उनके एकदम से ब्रेक ही लग गए, जैसा कि आपने कहा शुरुआत उन्होंने बढ़िया करी थी।
ना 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 ना, बढ़िया शुरुआत थी यार।
अच्छा, जब जब बॉल इनकी आर्क में थी तो इन्होंने चौके और छक्के टांगे, लेकिन जैसे ही बॉलर ने थोड़ा सा दूर अपनी बॉलिंग करनी शुरू करी और वहां पर Hardik Pandya ऐसा लगा कि इनके हाथ पैर में दही जम गया है।
ये हार्ड हिटिंग पांड्या है ही नहीं, ऐसे में दही जम गया। हार्ड हिटिंग पांड्या इनको नाम दे रखा है भैया आकाश चोपड़ा जी ने। और भाई ये इतना हार्ड मार रहे थे कि बॉल जो है वो थर्टी यार्ड सर्कल नहीं पार कर पा रही थी। अब कैप्टन ही जब कैप्टन वाली पारी नहीं खेलेगा तो फिर कौन खेलेगा? अब मार्करम तो आके आपकी टीम से ऐसे नहीं हो सकता ना, चलो भाई तुम मार्करम दे दो, ये बड़ा ज्यादा स्कोर बना दिया तुमने।
लेकिन Hardik Pandya की कप्तानी के ऊपर जो और सवाल उठ रहे हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। जसप्रीत बुमराह का जिस तरीके से इन्होंने गंदा इस्तेमाल किया वो हमारे सामने है। पहला तीसरा पह, पहला ओवर थर्ड ओवर में वो आए।
जी।
पहली बात तो जसप्रीत बुमराह यार आपके स्ट्राइक बॉलर हैं, हो सकता है नई बॉल से आपको उनको देना चाहिए, पर चलिए आपने वहां पर कहा कि नहीं मैं गुजरात टाइटंस के लिए भी ओपन करता था, बॉलिंग अच्छी बॉलिंग करता था, पर आपने जसप्रीत बुमराह को तीसरा ओवर दिया।
हाँ
उसके बाद वो जसप्रीत बुमराह ने पांच रन दिए। जब सब लोग 20-20 रन खा रहे हैं ओवर में, जसप्रीत बुमराह सिर्फ पांच रन देते हैं।
जी।
उसके बाद जसप्रीत बुमराह को तेरहवां ओवर दिया, थर्टींथ ओवर, जिसमें उन्होंने सात रन दिए।
लो।
फिर पंद्रहवां ओवर दिया जिसमें ग्यारह रन गए, और फिर उन्नीसवां ओवर जिसमें तेरह रन गए। चार ओवर में छत्तीस रन बुमराह ने दिए। लेकिन इसके अलावा बुमराह के अलावा जो यंग बॉलर आज सत्रह साल का जो नाबालिग बॉलर खिलाया आज मुंबई इंडियंस ने, मुझे लगता है माइनर बॉलर, उनकी ज्यादा ट्रोलिंग भी नहीं कर सकता, मेरे खिलाफ केस ना बन जाए।
माइनर, हाँ यार हाँ भाई, केस होगा।
पर पर उनको मफाका को जब बॉलिंग दी, मफाका के उन्होंने चार ओवर कराए जिसमें उन्होंने छियासठ रन दिए।
जी।
क्वेना मफाका साउथ अफ्रीका की जबरदस्त, मतलब ये जो यंग प्रोस्पेक्ट माने जाते हैं अंडर 19 में बहुत जबरदस्त इनका परफॉर्मेंस रहा है।
हम्म।
आज मुंबई इंडियंस ने इनको मौका दिया, पहला ओवर इन्होंने किया, सात रन दिए, फिर इनको तीसरा ओवर दिया जिसमें इन्होंने 22 रन दिए।
अरे।
उसके बाद भी Hardik Pandya ने इनसे पूरे चार ओवर कराए, दसवां ओवर फिकवाया जिसमें इन्होंने 20 रन दिए और उसके बाद सत्रहवां ओवर भी फिकवाया जिसमें उन्होंने 18 रन दिए। या तो ये मफाका का करियर खत्म करना चाहते थे या ये मफाका का कॉन्फिडेंस खत्म करना चाहते थे।
हाँ।
समझ में नहीं आया कि जिस जो बॉलर आपका चार ओवर में छियासठ रन, मतलब इतनी बुरी तरीके से पिटाई हो रही है उसकी, पंद्रह रन वो एटलीस्ट दे रहा है हर ओवर में, आप उसको इतना यंग बॉलर आप उसको तैयार करते जाते हैं।
क्यों कर रहे हो आप?
और कोई भी मुझे ये बता दो भाई, शम्स मुलानी को बीसवां ओवर, उस स्पिनर को बीसवां ओवर जिसने टी ट्वेंटी करियर में कभी बीसवां ओवर नहीं किया। बिल्कुल, तो यहां पर क्या बोलती पब्लिक में लगातार हमारे पास कमेंट्स आ रहे हैं और एमडी शकील का कमेंट आया है, वो कह रहे हैं जो अपने सीनियर की कद्र नहीं करता उसका ये ही हाल होता है।
भाई बिल्कुल सही कह रहे हो।
प्रशांत बिल्कुल सही कह रहे हैं।
<laughs> आप देख रहे हो मैं कितनी कदर करता हूं यार। मैं कभी कभी आपने मेरे को देखा पूरे क्रिकेट शो में इनकी बात काटते हुए, मैं नहीं काटता। मैं कभी इनको लॉन्ग ऑन पे फील्डिंग करने के लिए नहीं कह सकता तू जा वहां पे फील्डिंग कर। ये पूछेंगे भी, अगर मैं मैं बोलूंगा नहीं नहीं आप रहने दो, अगर आपने इतना पूछ लिया तो आप रहने दो। मैं Hardik Pandya नहीं हूं भाई, इज्जत करनी चाहिए। और यार जब जब भी ये अपना वो बना रहे होते हैं, जब स्ट्रेटेजी बना रहे होते हैं, ये कोइट्जे के साथ बना रहे हैं या ये बुमराह के साथ बना रहे हैं, ये रोहित शर्मा को इन्वॉल्व ही नहीं कर रहे यार Hardik Pandya.
या तो हो सकता है रोहित शर्मा मुंह ही ना लगा रहे हो, <laughs> उधर जाकर देख लो, वहां मैं उनसे ही पूछ रहा, मार्क मार्क बाउचर से ही पूछ रहा।
हाँ ये भी कर, उधर जाके वहां वहां जाके बात कर चल तो। और मेरे को <laughs> बार जा उसी से उसी से शर्त रखी थी ना तूने कि मैं कैप्टन बन गया जा उससे बात कर। और यार मेरे को तो गुस्सा इस बात पे चढ़ रहा है, ये हंस रहे हैं यार। <laughs> मैं मतलब देखो थोड़ी टेंशन तो आपके मुंह पे नजर आनी चाहिए यार, केएल राहुल मत बनो बिल्कुल।
यार ये नहीं, और उसके अलावा भाई मैं कह रहा हूं कि फैंस के मुंह पर नजर आ रही है टेंशन, फैंस इन्वॉल्व हो रहे हैं।
हाँ
जब आपका कप्तान इतना थोड़ा सा नॉन सीरियस दिखाई दे फील्ड पर, और खास तौर पर गौतम गंभीर भी उस चीज को कई बार कह चुके हैं कि एक गेम फेस होता है, जब तक गेम चल रहा होता है आपका एक गेम फेस होता है।
हम्म हाँ।
अगर आप उसमें जब इस तरीके के रन पड़ रहे हो, इस तरीके की चीजें जा रही हो, जब आपकी टीम की लुटिया डूब रही हो, उस टाइम पर अगर आप अपने दांत दिखाते हुए दिखाई दोगे तो यार फैंस को तो गुस्सा आएगा ही।
सही में?
और वही हमारे कमेंट सेक्शन में भी दिखाई दे रहा है, जिस तरीके से Hardik Pandya के खिलाफ टूट कर लोग पड़ रहे हैं।
बिल्कुल आएगा।
रविशंकर यादव जी का कमेंट आया, कह रहे हैं रोहित शर्मा काफी अच्छे कप्तान हैं। जी हाँ रविशंकर भाई, बिल्कुल रोहित शर्मा बढ़िया कप्तान है।
इंडिया के तो हैं सर। <laughs>
मुंबई इंडियंस को भी मानना चाहिए था क्योंकि उन्होंने पांच ट्रॉफी दिलवाई है मुंबई इंडियंस को।
ना।
पर शायद उनको नहीं माना गया कि वो अच्छे कप्तान है, Hardik Pandya को ज्यादा अच्छा कप्तान माना गया। लेकिन लेकिन आज के मैच में बिल्कुल साफ दिखाई दिया, कहीं ना कहीं ये पिछले मैच में भी Hardik Pandya की कप्तानी के ऊपर सवाल उठे थे।
दिख रहा है वो तो सर। जी।
पिछले मैच में भी ये देखा गया था कि जब वो उनको टिम डेविड टिम डेविड और तिलक वर्मा जब बैटिंग करने आए थे, वहां पर भी सवाल उठे थे कि तिलक वर्मा उनको स्ट्राइक नहीं दे रहे हैं टिम डेविड को, जबकि टिम डेविड सबको पता है कि स्पिनर्स के सामने स्ट्रगल करते हैं।
हम्म। हाँ।
लेकिन वहां पर भी Hardik Pandya अपने एक एटीट्यूड में, अपने एक अपना एक एटीट्यूड रखना है, वहां पर ऐसा बोलकर गए कि नहीं नहीं बड़े सारे मैचेस हैं सर, बिल्कुल बड़े सारे मैचेस हैं और हम तो चाहते हैं कि भाई आप इंडिया को रिप्रेजेंट करते हो, हम नहीं चाहते कि आपके ग्राउंड में या इंडिया के किसी भी ग्राउंड में आपकी हूटिंग हो।
एटीट्यूड बिल्कुल।
लेकिन जिस तरीके से इस टाइम पर ऐसा लग रहा है कि भाई फैंस ने तो अपना नंबर वन दुश्मन Hardik Pandya को मान लिया है।
बिल्कुल, हैदराबाद के जो फैंस हैं वो भी तो इंडिया के ही फैंस हैं ना यार। अगर आप इंडिया के ही फैंस अगर हार्दिक सिर्फ एक Hardik Pandya को बू कर रहे हैं, क्यों? सिर्फ क्योंकि भाई कोई ना कोई दिक्कत तो नजर आ रही होगी ना उन फैंस को। क्यों वो रोहित शर्मा को बू नहीं कर रहे, क्यों वो बुमराह को बू नहीं कर रहे, क्यों वो नमन धीर तक को भी बू नहीं कर रहे, सिर्फ Hardik Pandya को बू किया जा रहा है क्योंकि उसके पीछे एक रीजन है यार। और मुंबई के मतलब
और पिछले मैच में भी Hardik Pandya ने अपना जो अपना जो बैटिंग ऑर्डर था वो नीचे लेकर आए थे।
बिल्कुल।
सब लोगों को ऐसा लगा शायद वो बैटिंग ऑर्डर में नीचे इसलिए आए क्योंकि वो विनिंग रन्स मारना चाहते हैं, पर वो विनिंग रन्स कभी लगे नहीं। प्रमोद जी का कमेंट है और वो कह रहे हैं सोचने की बात नहीं है, मुंबई इंडियंस का और बुरा होने वाला है। <laughs> देखिए मतलब क्या बोलती पब्लिक में ये साफ है। और आप लगातार कमेंट्स करते रहिए, फेसबुक, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, जहां पर भी आप हमारी ये फीड देख रहे हैं, लगातार आप कमेंट्स करते रहिए। हम लाइव प्रोग्रामिंग पर आपके कमेंट्स को लेंगे क्योंकि हम मानते हैं कि फैंस ही एक्सपर्ट्स हैं और एक्सपर्ट्स यहां पर फैंस की तरीके से बिहेव करते हैं। तो यहां पर हम IPL में आज का मैच बहुत चीजों के लिए याद रखा जाएगा।
हम्म।
सनराइजर्स हैदराबाद ने जिस तरीके से पिटाई करी उस तरीके से भी याद रखा जाएगा। लेकिन Hardik Pandya की कप्तानी पर बराबर सवाल उठ रहे हैं। शम्स मुलानी जिनको बारहवां ओवर दिया, पहला ओवर दिया बारहवां, उसमें बारह रन बनाए, बारह रन बने और फिर लास्ट ओवर दिया 21 रन, 21 रन लगे शम्स मुलानी के उस ओवर में और ऐसा था 31 रन से मुंबई इंडियंस ये मैच हारी।
शम्स मुलानी बीस बीसवा यार वो सोच रहे होंगे कि भाई ढाई सौ रन तो लगी गए हैं <laughs> अब ये कितने ही खा लेगा, तीस खा लेगा ज्यादा से ज्यादा। वो तो कहेंगे चलो इक्कीस तो कम ही खा लिए यार, इसने तो बंदे ने थोड़ी लाज बचा ली हमारी। लेकिन आप ये बताओ कि अगर Hardik Pandya इतने ट्रोल होने के बाद मान लो उनको बुरा लग जाता है, दिल पे लग जाती है, वो कहते हैं मैं नहीं करता चलो कैप्टनसी, तो क्या रोहित शर्मा वापस आएंगे?
यार मुझे नहीं लगता कि रोहित शर्मा अब वापस आएंगे, लेकिन क्या बोलती पब्लिक में हमारे पास प्रदीप कुमार जी का एक और कमेंट आया है। वो कह रहे हैं मैं मुंबई का फैन रहा हूं, लेकिन जब से हार्दिक कैप्टन बना है मैं मुंबई की हार से ज्यादा खुश होता हूं।
लो, और ये नाइंटी परसेंट मुंबई के फैंस का हाल है।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल, और प्रदीप जी ने इस बात को स्पष्ट कर दिया है कि फैंस इस बार किस तरीके से इस मूव को देख रहे हैं, क्योंकि बहुत बार बातें होती थी कि IPL को अब 14-15 साल 2008 से चल रही है IPL, इतने सारे सीजन्स हो चुके हैं, कि अभी भी वो जो फैंस हैं, अभी भी वो जो टीम्स हैं, उसमें क्या वो फैंस को अपनी अपनी टीम को लेकर क्या क्या सपोर्ट आया है।
हम्म। हम्म।
लेकिन यहाँ पर इस बार ऐसा सा लगा है कि यहाँ पर Hardik Pandya को जिस तरीके से कप्तान के रूप में वापस लेकर आए, और मुझे नहीं लगता कि मुंबई इंडियंस के फैंस को यह प्रॉब्लम है कि Hardik Pandya कप्तान है।
बिल्कुल। हाँ।
मुझे लगता है प्रॉब्लम है जिस तरीके से Hardik Pandya को कप्तान बनाया गया और जिस तरीके से ऐसा सा लगा कि रोहित शर्मा की विदाई करी गई है, रोहित शर्मा को हटाया गया है कप्तानी से, मुझे लगता है वो चीज बुरी लग गई।
तरीके से। हम्म।
अगर यहाँ पर चेन्नई सुपर किंग्स से थोड़ा सा भी सीख लेती मुंबई टीम मैनेजमेंट तो बहुत ही अच्छे तरीके से इस चीज को लिया जाता कि नहीं यार, ये एक तरीके से आ, अपना जो जो कप्तानी है वो पास ऑन की गई है, जिस तरीके से महेंद्र सिंह धोनी ने ऋतुराज गायकवाड़ के साथ इस बार किया है।
हाँ। पास ऑन की गई है। और यही अगर चीज चेन्नई करती है, अगर वो भी ऋतुराज को कैप्टन बना देते और वो धोनी को एंड मोमेंट पे आके निकाल देते तो <laughs> वो माही भाई, वो पूरा स्टेडियम येलो होता, लेकिन वो सिर्फ माही माही कर रहा होता, क्योंकि उनका भी यही हाल होता।
दंगे हो जाते, दंगे हो जाते।
लेकिन भाई उन्होंने बहुत बढ़िया स्ट्रेटेजी से ये खेला है कि भाई धोनी, या हो सकता है ये फ्रेंचाइजी ने भी कहा हो कि माही भाई अगर आप चाहते हो, शायद अगर ये आपका लास्ट सीजन हो, जो कि कोई नहीं बता सकता, तो तब भी ये अच्छा होगा चेन्नई सुपर किंग्स के लिए।
वो किसी को नहीं पता। सूत्रों का कहना है साक्षी धोनी को भी नहीं पता।
<laughs> साक्षी अरे पता नहीं यार, मन करेगा तो खेल लेगा यार, <laughs> मैं तो कुछ नहीं कह सकती इस बारे में।
मन मन है इनका, पता नहीं, मैं कुछ नहीं कह सकती इस बारे में।
तो भाई धोनी, हो सकता है सीएसके ने भी बोला हो कि माही भाई अगर आपका लास्ट सीजन खेलने का शायद अगर आपका मन हो तो आप ऋतुराज को ये कप्तानी सौंप दो, ताकि वो फैन बेस वो बना रहे, वो सपोर्ट बना रहे, जो कि मुंबई खो चुकी है पूरे तरीके से।
बिल्कुल मुंबई खो चुकी है, लेकिन आज बात सिर्फ और सिर्फ मुंबई इंडियंस की नहीं होगी, आज बात सनराइजर्स हैदराबाद की भी होगी, जिन्होंने IPL के इतिहास का सबसे बड़ा स्कोर बनाया है। और ये स्कोर जब शुरुआत हुई थी तो ट्रेविस हेड ने जिस तरीके से शुरुआत करी, ट्रेविस हेड ने बेहतरीन शुरुआत दी, 18 बॉल में 50 रन बनाए।
जी। आहा।
ट्रेविस हेड की जो 50 आई वो 18 बॉल में आई, और वो जो पार्टनरशिप थी 23 बॉलों में अड़सठ रन की पार्टनरशिप, जिसमें ट्रेविस हेड के बल्ले से 30 रन आए, अभिषेक शर्मा के बल्ले से 32 रन आए। और ये देखिए ट्रेविस हेड के स्टैट्स आपके सामने है। पहला मैच खेल रहे थे, पहले मैच में सनराइजर्स हैदराबाद ने इनको अपनी प्लेइंग 11 में जगह नहीं दी थी, पर ट्रेविस हेड आए और उन्होंने ये बताया ये इंडिया का ग्राउंड है, इंडिया की पब्लिक यहां पर देख रही है, ऐसा कैसे हो सकता है कि मैं रन ना मारूं।
हम्म। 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 मैं बनाऊंगा, मैं जब वर्ल्ड कप के फाइनल में मार सकता हूं तो अब क्यों नहीं मार सकता। अभिषेक शर्मा ने भी यही कहा, भाई बड़े मियां तो बड़े मियां, छोटे मियां सुभान अल्लाह, भाई तिरसठ रन मारे तेईस गेंदों के ऊपर, भाई मात्र सोलह बॉल में इन्होंने आज अपनी फिफ्टी कर दी और सात छक्के मारे यार।
बिल्कुल,
दुबला पतला सा है ये लड़का और भाई ऐसे लंबे छक्के मार रहा, अस्सी अस्सी नब्बे नब्बे मीटर के खड़े खड़े छक्के भाई।
लेकिन तारीफ करनी होगी हेनरिक क्लासन की। अब हेनरिक क्लासन ने 23 बॉलों में इनकी 50 आई थी, तो बाकी सारे पचासों के पचासों में ऐसा लगा कि बड़ी ठंडी 50 आई है हेनरिक क्लासन की, लेकिन उसके बाद जिस तरीके से इन्होंने अपनी पारी को आगे बढ़ाया, सिर्फ 34 बॉलों में 80 नॉट आउट, 80 रन नॉट आउट, चार चौके सात छक्के, साथ दिया एडन मार्करम ने और एडन मार्करम ने खुद 150 के स्ट्राइक रेट से बैटिंग करी, लेकिन इतने विशाल का स्कोर के सामने ऐसा सा लग रहा है कि जैसे एडन मार्करम भी हल्के पड़ गए हों।
हाँ। वाह। हम्म।
<laughs> 116 रन की जबरदस्त कमाल की पार्टनरशिप हुई सिर्फ 55 बॉलों में हेनरिक क्लासन और एडन मार्करम के बीच, जिसमें हेनरिक क्लासन के बल्ले से 80 रन आए और एडन मार्करम ने 55 रन बनाए।
भाई बिल्कुल यार, 25 रन यार मात्र एक इतनी बड़ी पार्टनरशिप में एक बंदा 80 मार रहा है और दूसरे बंदे के बल्ले से सिर्फ 25 रन निकल रहे हैं, तो थोड़ा तो अजीब लगता है। लेकिन भाई मार्करम भी कहीं कम नहीं है। जो पिछले और जो इंडिया के बाहर जो ऐसी सीरीज हो रही है जिसमें सनराइजर्स की टीम है, वहां पे मार्करम कैप्टन है और उन्होंने हैदराबाद की टीम को जिताया है। तो भाई जो ये आरसीबी का जो रिकॉर्ड था 263 का, तो अभी तक आरसीबी के फैंस कहते थे कि भाई हमारा जो रिकॉर्ड है ना वो सबसे लोएस्ट का तो है और सबसे हाईएस्ट का भी है, अब आपका सिर्फ लोएस्ट का रह गया।
बिल्कुल, तो यही रीजन था कि क्यों आज आरसीबी के जो फैंस हैं वो मुंबई इंडियंस को सपोर्ट कर रहे थे।
<laughs>
उसका सबसे बड़ा कारण था कि जब लोग आरसीबी को सबसे कम स्कोर पर ऑल आउट होने के लिए ट्रोल करते हैं, तब आरसीबी के जो फैंस हैं वो कहते हैं कि हाईएस्ट स्कोर भी हमारी ही टीम ने खड़ा किया है, और वो स्कोर IPL का सबसे बड़ा स्कोर आज सनराइजर्स हैदराबाद ने तोड़ दिया।
जी।
2013 में जब जब आरसीबी ने ये गगनचुंबी दो का स्कोर बनाया था, वो स्कोर कार्ड कैसा था ये हम आपको दिखाने वाले हैं, क्योंकि वहां पर सबसे बड़ी पारी खेली थी क्रिस गेल ने।
हम्म।
175 रन छियासठ बॉलों में 17 छक्के 13 चौके।
वाह।
क्रिस गेल का वन मैन शो था, क्योंकि साथ में तिलक रत्न दिलशान सिर्फ 33 रन बनाए थे 36 बॉलों में। विराट कोहली ने 9 बॉल में 11 रन बनाए थे। एबी डिविलियर्स ने साथ अच्छा दिया था, 8 बॉल में 31 रन, 3 चौके 3 छक्के मारकर। पर सौरभ तिवारी और रवि रामपॉल कुछ खास नहीं कर पाए थे और 5 विकेट पर दो रन बनाए थे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने 2013 में पुणे वॉरियर्स के सामने। और ये जब दो रन आए थे प्रशांत, उस टाइम पर सबसे किफायती बॉलिंग करी थी भुवनेश्वर कुमार ने।
हम्म। ओहो।
लेकिन आज के मैच में भुवनेश्वर कुमार किफायती बॉलिंग नहीं कर पाए, क्योंकि भुवनेश्वर कुमार ने 4 ओवर में तिरपन रन दिए, इनकी भी 50 हुई है।
भाई ये 50 करने से नहीं पीछे हटते, कह रहे यार जब 270 रन बनने हैं, 77 बनने हैं, तो मेरी 50 कैसे ना हो यार। ये पूरा साथ देते हैं। ऑल्दो आज इन्होंने 19वां ओवर नहीं किया, लेकिन भाई आज ये डाल रहे थे 16वां 17वां ओवर, लेकिन उसके अंदर भी इन्होंने जमकर रन दिए।
हाँ।
4 ओवर में तिरपन रन, 13.25 की इकोनॉमी रेट, कोई विकेट नहीं यार। जबकि मुंबई की विकेट्स गिर रही थी वहां पे, लेकिन भुवनेश्वर कुमार ने कहा नहीं नहीं यार मैं बच्चों को लेने देता हूं।
हाँ। मैं
उमरान मलिक को यार आज ओवर मिला मात्र एक।
और उमरान मलिक के साथ साथ सनराइजर्स हैदराबाद, एक और चीज की तरफ मेरा जो ध्यान गया वो ये गया कि यार वॉशिंगटन सुंदर को सनराइजर्स हैदराबाद की टीम में जगह नहीं मिल रही। आज इंपैक्ट प्लेयर्स वाली लिस्ट में वो जरूर थे, लेकिन वॉशिंगटन सुंदर जिनके ऊपर तो आप ये समझ सकते हो कि कई सारे प्लेयर्स, कई इंडिया के प्लेयर्स नहीं समझ नहीं सकते, समद तो अब्दुल समद कोई नहीं सकता।
हम्म। समझ, मुझे लगा समझ बोला आपने।
जिस तरीके से क्यों अब्दुल समद हर बार टीम में होते हैं सनराइजर्स हैदराबाद की, ये मेरी समझ से तो बाहर है भाई।
सही में यार भाई बिल्कुल यार, वॉशिंगटन सुंदर उनसे अच्छी बैटिंग करते हैं, वॉशिंगटन सुंदर उससे अच्छी बॉलिंग करते हैं, उससे अच्छी फील्डिंग करते हैं, पर ये अब्दुल समद के पास क्या ये जादुई बूटी है भाई, ये जो ये जो देते हैं हर बार अपनी टीम को और हर बार प्लेइंग इलेवन में सेलेक्ट हो जाते हैं और सालों साल से देखता आ रहा हूं मैं।
बिल्कुल, मतलब अब्दुल समद परमानेंट हैं, बाकी सारे बाकी सारे दस खिलाड़ी बदले या ना बदले।
परमन
लेकिन आज जब हम Hardik Pandya की खराब कप्तानी की बात कर रहे हैं तो पैट कमिंस की अच्छी कप्तानी के बारे में भी बात कर लेते हैं।
जी।
पैट कमिंस जिन्होंने 50 ओवर वर्ल्ड कप थोड़े ही कुछ ही महीनों पहले यहां पर इंडिया आकर जीता था, चार ओवर में आज सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से दो विकेट लिए, 35 रन देकर इकोनॉमी रही 8.75 की। लेकिन सबसे बड़ी बात रही वो विकेट जो पैट कमिंस ने निकाले।
हम्म।
पैट कमिंस ने आज अपने ऊपर जिम्मेदारी ली और पैट कमिंस ने जिस तरीके से पहले रोहित शर्मा को आउट किया, डेंजरस रोहित शर्मा जो 12 बॉल में 26 रन बना चुके थे, और उसके बाद सुपर डेंजरस तिलक वर्मा जो कि ऐसा लग रहा था कि शायद एक बार को यह मैच मुंबई इंडियंस की तरफ खींच सकते हैं, उनको भी आउट किया पैट कमिंस ने।
ओए होए। जी।
और पैट कमिंस ने दिखाया अपनी बॉलिंग से, ऐसा नहीं है कि पहला ओवर इनका भी काफी पिटा था, लेकिन उसके बाद जबरदस्त वापसी करी पैट कमिंस ने।
हम्म।
और सनराइजर्स हैदराबाद का जो बहुत ही हल्का बॉलिंग कार्ड है, देखा जाए तो पैट कमिंस के अलावा कोई भी बड़ा नाम नहीं है इनके पास बॉलिंग कार्ड में, और बड़ा नाम नहीं है तो सबसे पहले नाम आता है जयदेव उनादकट का। जयदेव उनादकट ने चार ओवर में सैंतालीस रन दिए, दो विकेट लिए, इकोनॉमी रही 11.75 की, लेकिन अच्छी बात 50 रह गई, लेकिन अच्छी बात यह है कि जयदेव उनादकट ने वापसी अच्छी करी।
फिफ्टी रह गई। हम्म।
शुरुआत इनकी काफी काफी ज्यादा खराब रही, लेकिन पहले Hardik Pandya को Hardik Pandya को भी उनादकट ने आउट किया और नमन धीर जो कि 14 बॉल में 30 रन बनाकर खेल रहे थे उनको भी उनादकट ने आउट किया। तो उनादकट ने भी बढ़िया परफॉर्मेंस दी।
जी।
और आज उनादकट प्लेइंग 11 में इसलिए थे क्योंकि जो जो यॉर्कर किंग है नटराजन, वो एक मैच खेलने के बाद उनकी मांसपेशियों में फिर से खिंचाव आ गया है।
आहा।
तो नटराजन आज सनराइजर्स हैदराबाद की तरफ से अवेलेबल नहीं थे, इसलिए जयदेव उनादकट को आज मौका दिया गया था।
क्योंकि आपके कमेंट जो है भाई वो हमारे लिए बहुत बढ़िया रहते हैं, क्योंकि इतने दिल से आते हैं वो कमेंट्स ना, कोई भी ऐसे कमेंट नहीं होते।
और प्रशांत, अगर क्रिकेट क्या है, IPL क्या है, फैंस अगर यहां पर इंटरेक्ट नहीं करेंगे, फैंस की अगर बातें यहां तक ना पहुंचाई जाएं तो ये क्रिकेट, मतलब मुझे नहीं लगता कि IPL का कोई और उद्देश्य है।
हम्म। बिल्कुल।
तो यहां पर अगर IPL की जो प्रोग्रामिंग है, IPL जो पूरा दो महीने का ये जो सीजन है, ये बनाते हैं, इसको हिट बनाते हैं फैंस, क्रिकेट को बड़ा बनाते हैं फैंस। तो सभी फैंस को हम कहना चाहेंगे कि आप जब भी आप हमारा ये शो देखें, अगर आप डिजिटल मीडियम पर ये शो देख रहे हैं, आप फेसबुक पर देख रहे हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं, इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं, तो आप अपने कमेंट जरूर करिएगा। हम कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा कमेंट्स को हमारे शो पर फीचर करने के लिए। तो भाई चलो, यहां पर मोए मोए तो हो चुका है और पॉइंट्स टेबल में मुंबई इंडियंस काफी नीचे आ चुकी है, क्योंकि दो मैच, बिल्कुल दो मैच, दो मैच हार चुके हैं।
मुझे लगता है लास्ट में
तो भाई अब पब्लिक का, पब्लिक का तो जो कहना है, पब्लिक का कहना बिल्कुल साफ है।
जी
क्या बोलती पब्लिक में, मनीष जी का कमेंट आया है, कहना है मुंबई को मैच जिताना है तो रोहित को लाया जाए। मेरे ख्याल से Manish ji as a captain लाने की बात कर रहे हैं, क्योंकि रोहित शर्मा आए हैं और दोनों मैच में क्या गेम दिखाए हैं। मुझे लगता है जबरदस्त बैटिंग करी थी आज भी, 12 बॉल में 26 रन बनाए, एक चौका तीन छक्के जरूर लगाए।
बिल्कुल यार,
लेकिन क्या रोहित शर्मा को एज अ कैप्टन वापस लाया जा सकता है? हमने एक बार, हमने एक बार चेन्नई सुपर किंग्स को यह काम करते हुए देखा है कि जब जडेजा की कप्तानी बिल्कुल मोए मोए कर रही थी तब महेंद्र सिंह धोनी वापस आ गए थे।
मतलब मुझे तो लग हम्म पर तब भी महेंद्र सिंह धोनी ने खुद अपने कैप्टनसी जो है वो उससे पीछे हटे थे और उसके बाद मौका दिया था जडेजा को।
हाँ,
वो हालांकि अलग बात है, सात मैच में उनसे हो नहीं पाया, तो उन्होंने कहा तू रहन दे भाई, तो कोई नहीं, तूने तूने कोशिश कर ली ना, अब मैं आ जाता हूं वापस। बट यहां पर मार्क बाउचर और मुंबई इंडियंस की जो फ्रेंचाइजी है उन्होंने कुछ साजिश करके निकाला है रोहित शर्मा को, तो इस वजह से मुझे लगता है रोहित शर्मा अपने आत्मसम्मान के चलते मुझे नहीं लगता कि वो वापस आने वाले हैं।
देखना होगा कि मुंबई इंडियंस किस तरीके से वापस आएगी। लेकिन अभी IPL में कल कौन सा बड़ा मैच होने वाला है ये हम आपको बता देते हैं। राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स भिड़ेंगे जयपुर में शाम साढ़े सात बजे और मैच के ठीक बाद The Cricket Show लेकर हम आएंगे। राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स, दिल्ली की टीम अपना पहला मैच हार चुकी है
दूसरा मैच भी हारने की कगार पे है, क्योंकि आठ मैच में हमने देखा है कि जो भी टीम होम है, मतलब जिसका भी होम है, जो होस्ट कर रही है गेम को, वो ही जीत रही है। तो भाई अब दिल्ली की तो वैसी आदत है ना यार कि हार जाते हैं, तो
और दिल्ली को तो पहले शेड्यूल में अपने होम ग्राउंड पर कोई मैच ही नहीं मिला था ना, तो सेकंड शेड्यूल में ही इनके पास दो चार मैच आए हैं, मतलब मेरे ख्याल से चार पांच मैच आए हैं इनके पास।
लो जी लो। तो
पर देखना होगा कि दिल्ली और जयपुर की टीम्स जब आपस में भिड़ेंगी, राजस्थान रॉयल्स और दिल्ली कैपिटल्स जब भिड़ेंगी तो कौन जीतेगा। क्या ऋषभ पंत फाइनली पिछले मैच में वापस आए थे, पर क्या ऋषभ पंत IPL 2024 में अपना बड़ा इंप्रेशन कल छोड़कर जाएंगे?
हम्म
इस बारे में डिस्कस करेंगे कल, क्योंकि कल आएंगे मैच के ठीक बाद। The cricket show आ रहा है मैच के ठीक बाद। IPL मैच खत्म होने के बाद तुरंत Zee News को देखना शुरू कर दीजिए। Zee News पर लॉग इन कर लीजिए और Zee News पर हम आपके कमेंट्स को लेकर आएंगे The Cricket Show में। आज के लिए बस इतना ही। मेरा नाम है चैन रस्तोगी और आप देख रहे हैं Zee News.
मेरा नाम है प्रशांत कपूर, Zee News.
Zee News.